तो आज हमारे पास दो ऐसी बाइक्स हैं रॉयल एनफील्ड की तरफ से जिनका आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं। एक है रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस बाइक है। और एक जो नई एक मोटरसाइकिल को लॉन्च किया है रॉयल एनफील्ड ने, वो है Royal Enfield Meteor 350। सो दोनों ही बाइक जो है वो काफ़ी हैवी मोटरसाइकिल है। और प्राइस रेंज की अगर हम बात करते हैं तो जो मीटियोर है वो 1.75 लाख रुपीस से लेकर 1.90 लाख रुपीस तक एक्सटेंड शोरूम प्राइस इस बाइक का रहने वाला है। एक नया मॉडल जो है ये लॉन्च किया है रॉयल एनफील्ड ने और क्रोम का काम जो है आपको इस बाइक में भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। और रॉयल एनफील्ड क्लासिक की अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी पहले से बाइक आ रही है। इसकी प्राइस रेंज अगर मैं आपको बताऊं तो 1.67 लाख रुपीस से लेकर 1.92 लाख रुपीस तक एक्सटेंड शोरूम प्राइस है रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 का। और इस बाइक की जो है काफ़ी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है। और वहीं जो मीटियोर है वो एक नई मोटरसाइकिल लॉन्च की है रॉयल एनफील्ड ने। रॉयल एनफील्ड की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और वहीं अगर हम क्लासिक की बात करते हैं तो काफ़ी टाइम से बाइक आ रही है और काफ़ी सारे अवार्ड्स जो है रॉयल एनफील्ड क्लासिक ने जीते भी हैं। उसके साथ ही मीटियोर की अगर हम बात करते हैं तो आपको सेम 350 का इंजन मिलता है और वहीं क्लासिक में भी 350 सीसी का इंजन आपको मिल जाता है। बस बात करते हैं इनकी जो डिज़ाइन है वो अलग है और दोनों बाइक काफ़ी कंफर्टेबल हैं। रॉयल एनफील्ड क्लासिक जो है 19.36 PS की पावर जनरेट करती है। वहीं अगर हम मीटियोर की बात करते हैं तो मीटियोर जो है 20.4 PS की पावर जनरेट करती है, 27 newton metre of torque produce करती है, 41.88 के एमपीएल की जो कंपनी इसकी माइलेज क्लेम करती है। आपको ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ जो है बाइक मिल जाती है। ट्यूबलेस टायर जो है रॉयल एनफील्ड मीटियोर में आते हैं। 349 सीसी का इसका इंजन है। फ्यूल गेज की अगर हम बात करते हैं तो रॉयल एनफील्ड क्लासिक में आपको देखने को नहीं मिलेगा और जो रॉयल एनफील्ड मीटियोर लॉन्च की गई है इसमें आपको फ्यूल गेज देखने को मिल जाएगा, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। और रॉयल एनफील्ड क्लासिक के अंदर भी ज़रूर जो रॉयल एनफील्ड कंपनी है उसको देना चाहिए ये चीज़। तो लुक वाइज दोनों ही बाइक आप देख सकते हैं कुछ ऐसी दिखती हैं, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बाइक हैं और काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं। तो दोनों ही बाइक्स में जो है आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं तो दोनों ही bikes single cylinder 4 stroke air cooled engine के साथ आती हैं। और मीटियोर की जो लुक है वो एक नई आई है, क्लासिक जो है काफ़ी टाइम से आ रही है, तो पर्सनली चॉइस है। अब लुक वाइज तो सबकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है, बट जो मीटियोर है वो काफ़ी ज़्यादा एक नई लुक के साथ आई है, तो काफ़ी सारे लोगों को ये बाइक पसंद आ रही है। उसके साथ ही अगर हम बात करते हैं तो दोनों ही बाइक्स की जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी सारे आपको एडवांस फीचर मिलने वाले हैं मीटियोर के अंदर in comparison to Classic. But Classic की अपनी एक अलग फ़ैन फॉलोइंग है, तो एक अगर आप चाहते हैं कि एक नए जो वेरिएंट आया आप ज़रूर दोनों बाइक को चेक कर सकते हैं। दोनों ही बाइकों में अपनी अपनी जगह काफ़ी सही है। प्राइस रेंज जो है वो मीटियोर की थोड़ी सी ज़्यादा है क्लासिक के कंपैरिजन में, बट ओवरऑल दोनों ही बाइक काफ़ी अच्छी हैं। वहीं आपको अगर हम क्लासिक की बात करते हैं तो क्लासिक में आपको क्रोम का काम जो है इंजन पर देखने को काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक की अगर हम बात करते हैं तो रॉयल एनफील्ड क्लासिक के अंदर 13.5 लीटर का जो है आपको फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। फ्यूल गेज जो है इस बाइक में देखने को आपको नहीं मिलने वाला है, तो ये चीज़ जो है रॉयल एनफील्ड को ज़रूर क्लासिक के अंदर देनी चाहिए। बट और काफ़ी सिंपल सा जो है आपको इसको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। कुछ ऐसा इंजन जो है आपको दिखता है रॉयल एनफील्ड क्लासिक में। तो वहीं अगर हम बात करते हैं जो दूसरी इसकी कॉम्पिटिटर है और जिसके साथ आज हम इसका रिव्यू कर रहे हैं रॉयल एनफील्ड मीटियोर, तो उसमें जो है आपको 15 लीटर का इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। दोनों ही बाइक्स जो है काफ़ी शानदार हैं। नाइन कलर ऑप्शन आपको रॉयल एनफील्ड क्लासिक में देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर हम मीटियोर की बात करते हैं तो सेवन कलर ऑप्शंस आपको रॉयल एनफील्ड मीटियोर में मिल जाएंगे, नाइन आपको रॉयल एनफील्ड क्लासिक में मिल जाएंगे। बिल्ड क्वालिटी दोनों बाइक्स की काफ़ी सही है, काफ़ी हैवी है मैं यही कहूँगा, क्योंकि ऑलमोस्ट मेटल का ही जो है इसमें यूज़ किया गया है। कहीं पर भी आपको प्लास्टिक की चीज़ दोनों ही बाइक्स में बहुत कम देखने को मिलेगी। और उसके साथ ही रॉयल एनफील्ड क्लासिक जो है वो काफ़ी टाइम से आ रही है, सो इनकी एक अलग फ़ैन फॉलोइंग है और काफ़ी सारे लोग जो हैं इसको अब भी पसंद करते हैं और काफ़ी लॉन्ग जर्नी इस बाइक के साथ लोगों ने की हुई है और फर्स्ट चॉइस जो है वो हमेशा से ही लोगों की ये बाइक रही है। काफ़ी सारे अवार्ड्स भी इस बाइक ने जीते हुए हैं और अगर हम टॉप सेलिंग बाइक में बात करते हैं इंडिया के अंदर तो उसमें भी जो रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 है वो हमेशा से रही है। इसके साथ ही अगर हम बात करते हैं दोनों ही बाइक्स जो हैं वो क्रूज़र बाइक्स हैं और अगर रॉयल एनफील्ड क्लासिक की लेंथ की अगर हम बात करते हैं तो ट्वेंटी वन सिक्सटी एम एम की आपको इसकी लेंथ देखने को मिल जाती है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक्स हैं और काफ़ी मज़ा आता है इन बाइक्स को चलाने में। तो एक स्पोर्ट्स बाइक का अपना अलग मज़ा है, बट एक हैवी मोटरसाइकिल्स जो होती हैं उनकी एक अलग ही फील आती है और इनके इंजन में जितनी पावर है वो शायद ही किसी बाइक्स के होंगे इनके सेगमेंट में। तो काफ़ी पावरफुल बाइक्स हैं, काफ़ी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ज़रूर आप इन बाइक्स को परचेज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको बाइक्स पसंद आई, आपको वीडियो पसंद आई तो please like the video and subscribe my channel.